हे गाइस तो आज इंडिया के अंदर Samsung Galaxy S21 FE 5G users के लिए One UI 5.1 का update आया है एंड काफ़ी सारे नए नए features इंप्रूवमेंट्स हमें देखने को मिलता है Samsung Galaxy S21 FE 5G के अंदर। तो अगर आपके पास भी Samsung Galaxy S21 FE 5G है तो इस वीडियो को आप एंड तक देखो ताकि आप लोगों को ये अंदाज़ा आ जाए कि आपके स्मार्टफोन में क्या कुछ नए चेंजेस, क्या कुछ नए features आपको देखने को मिलता है one U I 5.1 में update करने के बाद। तो सबसे पहला चेंजेस या फिर इम्प्रूवमेंट्स हमें देखने को मिलता है विजेट सेक्शन के अंदर। काफ़ी सारे नए नए विजेट्स ऐड किया गया है। साथ ही साथ आप एक विजेट के ऊपर दूसरे तीसरे विजेट्स भी प्लेस करके रख सकते हो। कैसे? सिंपली आपने जो विजेट सेट करके रखा है इसके ऊपर प्रेस एंड होल्ड करना है, देन यहाँ पे एडिट स्टैक। अभी क्या करना है आप लोगों को, सिंपली यहाँ पे प्लस वाले आइकन के ऊपर टैप करना है। जो भी आपने विजेट ऐड किया है, जो उसका साइज़ का है, आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। लाइक मैं यहाँ पे बैटरी का अगर मैं चूज़ करूँ तो सिंपली यहाँ पे मुझे ऐड करना है एंड यहाँ पे आप देख सकते हो बैटरी वाला विजेट सेक्शन ऐड हो चुका है। हालांकि इससे पहले भी मैंने सेम ऐड करके रखा हूँ, यहाँ पे एक और ऐड हो गया। तो जो सेम साइज़ का आप एक की जगह दूसरा तीसरा विजेट भी ऐड करके रख सकते हो एंड इस तरह से आप सिंपली स्लाइड करके यूज़ कर सकते हो। एंड नए विजेट्स की बात करूँ तो यहाँ पे ये जो अगर आपके पास Samsung का कोई भी और डिवाइस वगैरह है लाइक ईयरबड्स वगैरह, तो यहाँ पे वो जो इसका नया विजेट सेक्शन है बैटरी के अंदर, ये यहाँ पे आ चुका है। तो अगर आपके पास एग्जाम्पल गैलेक्सी बड्स है तो यहाँ से आप मॉनिटर कर पाओगे कि आपके गैलेक्सी बड में कितना परसेंट तक चार्ज है। अब इसके अलावा और भी काफ़ी सारे नए नए विजेट्स को यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया गया है। लाइक जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया यहाँ पे बैटरी का, तो बैटरी का यहाँ पे दो सेक्शन है। एंड इसके अलावा यहाँ पे वेदर की बात करूँ तो वेदर के अंदर भी यहाँ पे एक और नया विजेट को ऐड किया गया है। तो ये तो हो गया विजेट सेक्शन की बात। अभी काफ़ी सारे इम्प्रूवमेंट्स भी हमें देखने को मिलता है। लाइक अगर आप स्प्लिट स्क्रीन के अंदर आओगे एंड यहाँ से स्प्लिट स्क्रीन को एनेबल करोगे तो अपने रिसेंट एप्लीकेशंस का आपको यहाँ पे सजेशन देखने को मिलेगा, मोस्ट यूज ऐप का भी सजेशन देखने को मिलेगा एंड स्प्लिट स्क्रीन को यहाँ पे ऑप्टिमाइज भी किया गया है। अब देखेंगे कि सेटिंग्स के अंदर क्या कुछ नए features एंड इंप्रूवमेंट्स हमें देखने को मिलता है। तो सबसे पहला यहाँ पे कनेक्टेड डिवाइस के अंदर जो मल्टी कंट्रोल वाला ऑप्शन है इसे लाया गया है। अभी अगर आपके पास कोई भी गैलेक्सी बुक है, गैलेक्सी का लैप, लैपटॉप है, तो आप इजीली फ़ोन के साथ शेयर कर सकते हो फाइल्स को। तो इसके लिए आप लोगों को वाईफाई एंड ब्लूटूथ के जरिए कनेक्ट करना होगा। तो ये यहाँ पे एक नया फीचर ऐड किया है। नेक्स्ट मोड्स एंड रूटीन के अंदर अगर आप आओगे यहाँ पे सबसे पहले मोड्स के अंदर, तो यहाँ पे काफ़ी सारे हमें मोड्स देखने को मिलता है।
अभी आप एक एक मोड के अंदर अगर आप चाहते हो वॉलपेपर अलग अलग सेट करके रखना तो वो भी आप अभी कर पाओगे। तो डिफरेंट डिफरेंट मोड के लिए डिफरेंट डिफरेंट आप वॉलपेपर सेट करके रख सकते हो। नेक्स्ट अगर मैं रूटीन्स के अंदर आऊँ, फिर प्लस वाले के ऊपर टैप करूँ, फिर देन एंड यहाँ पे ऑल एक्सेंट्स, तो यहाँ पे और यहाँ पे कुछ नए मल्टी कंट्रोल का features ऐड किया है, like quick share, touch sensitivity, change ringtone and change font style. तो ये यहाँ पे चार नए एक्सेंट्स ऐड किया है। अब नेक्स्ट चेंजेस की बात करूँ तो ये आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन के अंदर देखने को मिलेगा, देन लॉक स्क्रीन नोटिफिकेशन। अब अगर आप यहाँ पे शो कंटेंट के साइड में सेटिंग्स वाले आइकन के ऊपर टैप करोगे तो लॉक स्क्रीन के अंदर जो एप्पल नोटिफिकेशन हमें देखने को मिलता है, आप इजीली यहीं से ऑल ऐप्स के लिए ऑफ कर सकते हो। इंडिविजुअली यहीं से आप किसी का अगर आप चाहते हो नोटिफिकेशन लॉक स्क्रीन में एक्सेस करना तो यहीं से कर पाओगे। अब नेक्स्ट फीचर की बात करूँ तो ये आपको यहाँ पे एडवांस features के अंदर देखने को मिलता है, स्क्रीनशॉट एंड स्क्रीन रिकॉर्डर। तो इसके अंदर सबसे पहला चेंज किया गया है, अगर आप स्क्रीनशॉट को स्क्रीनशॉट लेने के बाद एडिट करते हो तो आप चाहो तो ओरिजिनल को सेव करके भी रख सकते हो। अगर आपको एडिट वाला ही चाहिए तो ओरिजिनल ऑटोमेटिकली आपका रिमूव हो जाएगा। तो यहाँ पे ये एक नया फीचर आया हुआ है, सेव ओरिजिनल स्क्रीनशॉट। ये बाय डिफॉल्ट आपका ऑफ रहेगा, यानी कि अगर आप किसी का स्क्रीनशॉट लिया, एडिट किया तो ओरिजिनल आपका नहीं रहेगा। तो इसके लिए आप लोगों को इस वाले ऑप्शन को एनेबल करना होगा। नेक्स्ट चेंजेस यहाँ पे बात करें तो सेव स्क्रीनशॉट इन, तो अभी आप इसका जो फोल्डर है कि कहाँ पे आप सेट करके रखना चाहते हो, बाय डिफॉल्ट ये स्क्रीनशॉट के अंदर ही सेव होता था, लेकिन अभी आप किसी दूसरे फोल्डर के अंदर भी सेव करके रख पाओगे स्क्रीनशॉट को। सेम उसी तरह से स्क्रीन रिकॉर्ड को भी अभी आप दूसरे किसी फोल्डर के अंदर सेव करके रख पाओगे। नाउ इसके बाद अगर मैं नेक्स्ट फीचर की बात करूँ तो ये आपको digital wellbeing and parental control के अंदर देखने को मिलेगा। एंड यहाँ पे वॉकिंग मॉनिटर आपको देखने को मिलता है। तो अगर आप चाहते हो वॉकिंग को ट्रैक करना तो यहीं से आप इजीली कर पाओगे। अब नेक्स्ट फीचर की बात करूँ तो इसके जस्ट नीचे बैटरी एंड डिवाइस केयर है, इसके बाद बैटरी एंड इसके नीचे आपको यहाँ पे मोर बैटरी सेटिंग्स के अंदर आपको यहाँ पे प्रोसेसिंग स्पीड देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे तीन ऑप्शन है, ऑप्टिमाइज, हाई, मैक्सिमम। तो बाय डिफॉल्ट आपका ऑप्टिमाइज पे सेट रहेगा। अगर आप थोड़ा बहुत प्रोसेसिंग लाइक काम करना चाहते हो तो हाई पे सेट कर सकते हो। नेक्स्ट अगर आपको थोड़ा सा और प्रोसेसिंग इंसेंटिव एप्लीकेशन यूज करना चाहते हो तो देन आप मैक्सिमम पे सेट कर सकते हो। तो आपका काम यहाँ पे बहुत ही जल्द हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे आप अगर हाई या फिर मैक्सिमम पे सेट करते हो तो बैटरी भी आपका काफ़ी जल्दी ड्रेन होने वाला है। तो इस चीज़ का आप लोगों को यहाँ पे ध्यान रखना होगा। तो सेटिंग्स के अंदर यही कुछ चेंजेस हमें देखने को मिलता है। अब बात करते हैं कि एप्लीकेशंस के अंदर हमें क्या कुछ चेंजेस देखने को मिलता है। तो सबसे पहले ये कॉलिंग एप्लीकेशन की बात करूँ या फिर फ़ोन एप्लीकेशन की, तो इसके ऊपर आप लोगों को यहाँ पे सेटिंग्स के अंदर आना जाना है। देन बिक्सबी टेक्स्ट कॉल, तो ये पहले बिक्सबी के अंदर बाय डिफ़ॉल्ट आपका ये कोरिया पे था, अभी आपको इंग्लिश यूएस का भी सपोर्ट देखने को मिलता है। तो इसके सबसे पहले आपको यूज़ करने के लिए इंग्लिश को आप लोगों को डाउनलोड करना होगा। तो गैलेक्सी स्टोर में आपको डायरेक्टली रिडायरेक्ट हो जाएगा, यहाँ से आप इंग्लिश को सेट करके रख सकते हो। फिलहाल मैं इसे नहीं रखना चाहता हूँ तो मैं यहाँ से बैक कर देता हूँ। नेक्स्ट फीचर यहाँ पे कॉलिंग बैकग्राउंड के अंदर अगर मैं आऊँ एंड बैकग्राउंड के अंदर आऊँ तो यहाँ पे डार्क मोड का एक ऑप्शन देखने को मिलता है। डार्क मोड या फिर फ़ोन की सेटिंग्स की तरह, या फिर इसे अगर आप ऑफ रखना चाहते हो नॉर्मल मोड, तो ये आपको अभी तीन ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिलता है। एंड इसी के साथ एक और यहाँ पे नया कॉलिंग बैकग्राउंड भी ऐड हुआ है। एंड ये जो आपका कॉल बैकग्राउंड है ये आपका चेंज होगा कॉलर प्रोफाइल पिक्चर के अकॉर्डिंग। अब नेक्स्ट चेंजेस की बात करूँ तो ये भी आपको यहीं पे देखने को मिलता है रिकॉर्ड कॉल्स के अंदर डिलीट ऑल रिकॉर्डिंग। तो अगर आप चाहते हो कि ऑटोमेटिकली आपका एक महीना, तीन महीने या फिर छः महीने के बाद कॉल रिकॉर्डिंग आपका डिलीट हो जाए तो आप इजीली यहाँ से वो काम कर पाओगे। तो जितने भी पुराने कॉल रिकॉर्डिंग होगा वो ऑटोमेटिकली डिलीट होता जाएगा। अब नेक्स्ट एप्लीकेशन के अंदर जो चेंज हमें देखने को मिलता है वो यहाँ पे कैमरा के अंदर। तो कैमरा के अंदर अगर आप फ्रंट कैमरा के अंदर आओगे तो यहाँ पे आपको कलर टोन देखने को मिलेगा न्यूट्रल एंड ब्राइट। तो ये यहाँ पे कैमरा के अंदर चेंज किया गया है। इसके बाद अगर मैं नेक्स्ट चेंजेस की बात करूँ तो ये आपको गैलरी एप्लीकेशन के अंदर देखने को मिलता है एंड यहाँ पे बहुत सारे चेंजेस किया गया है। सबसे पहला तो अगर आप कोई भी फोटो के अंदर आओगे एंड इस तरह से स्लाइड करोगे तो यहाँ पे डिटेल्स आपको यहाँ पे काफ़ी सारे देखने को मिल जाएगा। लाइक अगर मैं यहाँ से स्लाइड करता हूँ, पहले यही देखने को मिलता था हमें डेट टाइम वगैरह, लेकिन अभी जो आपने फ़ोटो क्लिक किया है, किस फ़ोन से किया है, इसका आईएसओ क्या था, शटर स्पीड क्या था, फोकल लेंथ क्या था, साइज इसका क्या, क्या है, किस मेगापिक्सल से लिया गया है, वो सारा डिटेल्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। एंड इसी तरह से ये एक जैसे कि फूड का फ़ोटो है, तो मेरी गैलरी के अंदर अगर और कोई फूड रिलेटेड फोटो है तो वो भी आपको यहाँ पे सजेशन के अंदर देखने को मिल जाएगा। अब इसके बाद अगर मैं नेक्स्ट चेंजेस की बात करूँ तो ये आपको एडिट वाले सेक्शन के अंदर देखने को मिलता है। अगर आप यहाँ पे आओगे तो एकदम लास्ट में आपको डेफिनेशन करके एक दिखेगा। तो बेसिकली ये क्या है, कॉन्ट्रास्ट एंड हाईलाइट्स को ये मैनेज करता है। तो अगर आप एडिट वगैरह करते हो तो ये आपके काफ़ी ज़्यादा काम में आने वाला है। अब एडिट की बात अगर हो ही गया है तो यहाँ से एक और एडिट एडिट वाले फीचर के ऊपर भी बात करते हैं। तो ये जो रीमास्टर्ड पिक्चर ऑप्शन को एनेबल किया था वन बाई फाइव के अंदर, तो इसे और ज़्यादा यहाँ पे इम्प्रूव किया है। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो एडिट करने के बाद बिफोर आफ्टर इसे और ज़्यादा इम्प्रूव किया है। एंड क्या आप इस फीचर का इस्तेमाल करते थे? अगर नहीं तो अभी से करना स्टार्ट कर दो, स्पेशली इस update की आने के बाद। अब इसके बाद अगर मैं नेक्स्ट चेंजेस की बात करूँ तो ये भी यहाँ पे गैलरी के अंदर काफ़ी सारे हुआ है।
तो लाइक अगर मैं आ, मेरे तीन चार फ़ोटो को यहाँ पे एक साथ सिलेक्ट करता हूँ तो यहाँ पे क्रिएट वाले एक नया सेक्शन हमें देखने को मिलता है, जहाँ से मैं highlight reel, movie, GIF, collage ये सारा चीज़ कर सकता हूँ। एंड सिर्फ यही नहीं, इसके अलावा और भी जो चेंजेस हमें देखने को मिलता है, अगर आप थ्री लाइंस पे टैप करोगे तो शेयर्ड एल्बम्स करके एक ऑप्शन दिखेगा। इसके बारे में किसी और वीडियो के अंदर हम बात करेंगे। एंड नेक्स्ट चेंजेस की बात करूँ तो अगर आप यहाँ पे सेटिंग्स वाले आइकन के ऊपर टैप करोगे तो आपके फ़ोन के अंदर जितने भी पीपल का फोटो है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। लाइक मेरा फोटो है तो अगर मैं मेरे फ़ोटो के ऊपर टैप किया तो मेरे फ़ोन के गैलरी के अंदर जितने मेरे फ़ोटो है ये यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो गूगल फोटोज़ में ये फीचर था, अभी one you आई फाइव के अंदर ये फीचर आया है। एंड इसी के साथ वीडियोस कितना है, selfies, portrait, motion photos, hyperlapse, panorama, तो इन सब का भी यहाँ पे शॉर्टकट है। एंड कितने कितने फोटोज है आप इजीली यहीं से मॉनिटर कर पाओगे। तो गैलरी के अंदर जो सर्च सजेशन है इसे और ज़्यादा इम्प्रूव किया है। Now gallery के अंदर जो एक और फीचर इंट्रोड्यूस किया है, इसके लिए आप लोगों को सिंपली सेटिंग्स के अंदर जाना होगा। देन आपको यहाँ पे अबाउट गैलरी के अंदर आना होगा। एंड ये जो गैलरी का वर्जन है इसके ऊपर आप लोगों को थर्टीन टाइम्स यहाँ पे टैप करना है। थर्टीन टाइम्स टैप करने के बाद गैलरी लैब्स आपका एनेबल हो जाएगा। इसके जस्ट नीचे आपको यहाँ पे गैलरी लैब्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पे दो फीचर ऐड किया है। सबसे पहला तो सेव एज पीडीएफ, आप मल्टीपल फोटोज को एक साथ मार्क करके पीडीएफ में कन्वर्ट कर पाओगे। And next feature print multiple picture, आप एक ही साथ काफ़ी सारे पिक्चर को मार्क करके प्रिंट कर सकते हो। तो ये तो हो गया एप्लीकेशन में क्या कुछ चेंजेस आया है। एंड इसके अलावा अगर मैं नोटिफिकेशन टॉगल की बात करूँ तो यहाँ पर भी दो नए नोटिफिकेशन टॉगल्स हमें देखने को मिलता है। सबसे पहला टेक स्क्रीनशॉट, ये मैंने अभी अभी ऐड किया है। इस सबसे पहले तो आपको यहाँ पे प्लस वाले आइकन के ऊपर जाके नोट टेक स्क्रीनशॉट को ऐड करना है। देन इजीली आप यहीं से टैप करके स्क्रीनशॉट ले सकते हो। Samsung के फ़ोन में थ्री फिंगर जो स्क्रीनशॉट है वो नहीं है, लेकिन हाँ ये एक बहुत ही अच्छा शॉर्टकट Samsung ने ऐड किया है इस बार। अब इसके अलावा अगर आप इसे प्रेस एंड होल्ड करके रखते हो तो यहाँ पे और भी आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस देखने को मिलेगा। बाय डिफ़ॉल्ट मैंने पीएनजी पे सेट किया हुआ था, लेकिन यहाँ पे जेपीजी का भी ऑप्शन है। एंड यहाँ पे आपको और भी काफ़ी सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। अब इसके अलावा एक और जो नया टूल ऐड हुआ है जिसका नाम है प्रोसेसिंग स्पीड, जो मैंने आप लोगों को बैटरी सेटिंग्स के अंदर दिखाया कि आपका जो फ़ोन है थोड़ा सा फास्ट चलने लगेगा अगर आप मल्टीटास्किंग या फिर कोई हैवी ऐप यूज़ करते हो, लेकिन आपका बैटरी भी यहाँ पे काफ़ी जल्दी ड्रेन होने वाला है। तो इस टूगल को भी यहाँ पे इस नए update के अंदर लाया है। तो यही था कुछ चेंजेस जो one U I five point one के update आने के बाद Samsung Galaxy S twenty one F E five G के अंदर हमें देखने को मिलता है। अगर मैंने कोई फीचर मिस कर दिया तो आप नीचे मुझे कमेंट करके इसके बारे में बता सकते हो। एंड कैसा लगा आपको ये वीडियो, ये आप नीचे मुझे कमेंट करके ज़रूर अपना फीडबैक शेयर करना। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस आगे देखने के लिए आप इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। एंड हाँ, ये तो बोलना भूल ही गया, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक एंड शेयर करना मत भूलना। आप लोगों का शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए। Thank you.